Brought to you by Biz Analyst by Khatabook.
नमस्ते, मैं सौरभ हूं, आप देख रहे हैं The Lallantop. उत्तर प्रदेश में इस समय विधान परिषद के चुनाव हो रहे हैं। विधान परिषद की 36 सीटों के लिए 9 अप्रैल को मतदान होगा। इस बीच वाराणसी सीट से बाहुबली नेता brajesh singh ने अपना नामांकन वापस ले लिया है। उनकी पत्नी अन्नपूर्णा सिंह इस सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं। बीजेपी और सपा के प्रत्याशी खड़े होने की वजह से इस सीट का मुकाबला त्रिकोणीय है। उत्तर प्रदेश विधान परिषद की ये सीट 1998 से ही brajesh singh के परिवार के पास रही है। brajesh singh खुद इस सीट से एमएलसी रहे हैं। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि आखिर क्यों brajesh singh ने इस सीट से अपना नामांकन वापस ले लिया। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमने कुछ वरिष्ठ पत्रकारों से बात की। वाराणसी से संबंध रखने वाले वरिष्ठ पत्रकार पवन सिंह काफी लंबे समय से क्षेत्र में क्राइम बीट कवर कर रहे हैं। उन्होंने brajesh singh के पर्चा वापस लेने के पीछे कई कारण जिम्मेदार ठहराए। उन्होंने बताया, योगी आदित्यनाथ पर ठाकुरों के खिलाफ सॉफ्ट होने के आरोप लगते हैं। इस बार बीजेपी ने brajesh singh के खिलाफ प्रत्याशी उतारकर इस छवि को तोड़ने की कोशिश की है। साथ ही साथ चुनाव से पहले धनंजय सिंह को लेकर जो विवाद हुआ था कि इनामी माफिया खुलेआम टहल रहे हैं, उसे लेकर भी नेतृत्व की तरफ से मैसेज देने की कोशिश की गई है। उत्तर प्रदेश विधान परिषद की वाराणसी सीट पर 1998 में brajesh singh के भाई उदयनाथ सिंह ने जीत हासिल की थी। उन्होंने 2004 का चुनाव भी जीता। दोनों ही बार बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ा गया था। उदयनाथ सिंह के निधन के बाद साल 2010 में brajesh singh की पत्नी अन्नपूर्णा सिंह इस सीट से उतरी। उन्होंने बसपा के टिकट पर चुनाव लड़ा और जीता। बाद में उन्हें पार्टी से निकाल दिया गया। अगले चुनाव यानी 2016 में brajesh singh खुद खड़े हुए। बीजेपी ने उनके खिलाफ उम्मीदवार नहीं उतारा। brajesh singh ने समाजवादी पार्टी की मीना सिंह को हरा दिया। मीना सिंह मनोज कुमार की बहन है। मनोज कुमार ने साल 2012 के उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में brajesh singh को चंदौली की सैयद राजा सीट से हराया था। साल 2016 के चुनाव में बीजेपी की तरफ से brajesh singh के खिलाफ उम्मीदवार न उतारने और अब इस बार उतारने को लेकर वरिष्ठ पत्रकार पवन सिंह ने बताया, तब बीजेपी सत्ता में नहीं थी, इसलिए brajesh singh के खिलाफ उम्मीदवार न उतारकर सत्ता विरोधी संदेश दिया गया। अब बीजेपी सत्ता में जिलों में बहुमत होने की बात कह रही है, ऐसे में उसे उम्मीदवार तो उतारना ही था। पवन सिंह आगे बताते हैं कि brajesh singh ने राजनीति में दखल इसलिए दिया था ताकि मुख्तार अंसारी को काउंटर किया जा सके। इस बार मुख्तार अंसारी ने भी विधानसभा का चुनाव नहीं लड़ा। अपने बेटे अब्बास अंसारी को पारंपरिक सही अपनी सीट मऊ सदर से खड़ा किया। अब्बास को जीत मिली। इधर brajesh singh के भतीजे सुशील सिंह ने भी सैयद राजा सीट को बचा लिया। ऐसे में एक पावर बैलेंस बना हुआ है और कोई इसको बिगाड़ने के बारे में सोच नहीं रहा है। जानकार बताते हैं कि brajesh singh के एमएलसी का चुनाव ना लड़ने से सभी पक्षों को फायदा है। एक तरफ जहां सरकार की तरफ से संदेश गया है कि वो बाहुबलियों को अब राजनीति में बर्दाश्त नहीं करेगी, वहीं brajesh singh को यह फायदा है कि लो प्रोफाइल रहने पर उनके खिलाफ दर्ज मामलों को लेकर ज़्यादा शोर नहीं होगा। वहीं पत्नी के जीतने पर प्रभावी तौर पर सीट पर उनका कब्जा रहेगा ही। अपनी पत्नी को इस सीट से खड़ा कर brajesh singh संदेश देने की कोशिश की है कि वो ज़्यादा परेशानी नहीं चाहते हैं। वरिष्ठ पत्रकार पवन सिंह ने बताया, brajesh singh को शायद इस बात का अंदाजा था, इसलिए उन्होंने अपने साथ साथ पत्नी का भी नामांकन करा दिया था। खुद का नामांकन कर उन्होंने एक चांस लिया था, लेकिन बात नहीं बनने पर केवल पत्नी को ही मैदान में रखा। टाइम्स ऑफ इंडिया के वरिष्ठ पत्रकार राजीव दीक्षित लंबे समय से पूर्वांचल के बाहुबलियों की गतिविधियों को कवर कर रहे हैं। brajesh singh के नामांकन वापस लेने को लेकर हमने उनसे बात की। राजीव इसके पीछे कोई खास वजह नहीं मानते। BJP की तरफ से अपना उम्मीदवार खड़ा करने को लेकर उन्होंने बताया कि सत्ता में रहने वाली पार्टी स्वाभाविक तौर पर अपनी पार्टी के लोगों को सत्ता में चाहेगी, इसमें कुछ भी असामान्य नहीं है। वहीं brajesh singh द्वारा अपने साथ साथ पत्नी को भी चुनाव में खड़ा करने को लेकर राजीव बताते हैं कि ऐसा शायद इसलिए किया गया है कि अगर कहीं किसी कारण से brajesh singh की उम्मीदवारी रद्द हो जाती तो ऐसे में कम से कम उनकी पत्नी उम्मीदवार बची रहती। उन्होंने बताया क्योंकि उम्मीदवारी रद्द नहीं हुई इसलिए brajesh singh की तरफ से अपना नामांकन वापस ले लिया गया। उनकी पत्नी पहले भी एमएलसी रह चुकी हैं, उनके पास अनुभव तो है ही। आपके लिए सारी जानकारी लाए थे हमारे साथी मुरारी। देखते रहिए The Lallantop। शुक्रिया।